एक परिवार पर कुदरत ने ऐसा कहर बरपाया कि परिवार संकट से उबर ही नहीं पा रहा। दरअसल ये दर्द भरी दास्तां चौमू के इटावा भोपजी के चंदाराम यादव के परिवार की है। इस परिवार पर दुखों का पहाड़ टूट पड़ा। ग्यारह साल से सोहनलाल कोमा में है, लेकिन परिवार को अब भी उनके उठ खड़े होने की आस जगी है।
बेड पर लेटा ये शख्स सोहनलाल ग्यारह साल से यहीं लेट रहा है। ना कुछ बोल पाता है, ना कुछ सुन पाता है, केवल सांसें चल रही हैं और परिवार के लोगों को हर दिन चमत्कार होने का इंतजार है, क्योंकि डॉक्टर जवाब दे चुके हैं। लेकिन छोटे छोटे दोनों बच्चों को पापा के उठने का इंतजार है, तो वहीं पत्नी को पति से कुछ सुनने का इंतजार है। लेकिन इंतजार की इंतहा हो गई है।
दो हज़ार सात में मेरी शादी हुई थी। तब से मेरे पाँच साल बाद में मेरे पति कोमा में चले गए, लाइट का शॉर्ट लगने की वजह से। मेरे दो बच्चे हैं और इनका पालन पोषण सही तरीके से नहीं हो रहा है और मैं मजदूरी करके टाइम पास करी हूँ मेरी। और मेरे घर की स्थिति भी अच्छी नहीं है। ससुर जी भी मेरे हस्बैंड छोटे थे तभी ख़त्म हो गए और मेरे बड़े ससुर हैं वो उनकी सेवा करते हैं, वो ही देख रेख करते हैं।
ये दर्द भरी दास्तां गोविंदगढ़ पंचायत समिति के इटावा भोपजी गांव के निवासी सोहनलाल यादव की है। बत्तीस साल के सोहनलाल यादव के पिता का दो हज़ार में देहांत हो गया था। उसके बाद से चाचा चंदाराम ही घर की मुखिया बनकर परिवार का पालन पोषण कर रही हैं। साल दो हज़ार सात में सोहनलाल की रेखा के साथ शादी हो गई, लेकिन किसे पता था कि एक हादसा सब कुछ बिगाड़ कर रख देगा। दरअसल हुआ कुछ यूं कि सोहनलाल गोविंदगढ़ की एक फैक्ट्री में काम करता था, जहां साल दो हज़ार बारह में बिजली का करंट लगने से सोहनलाल झुलस गया और कोमा में चला गया। परिवार के कई लोगों ने कई जगह इलाज कराया, लेकिन डॉक्टर ने जवाब दे दिया।
मैं मेरे भतीजे का इलेक्ट्रिक शॉर्ट लगा था दो हज़ार बारह में। जब से मैं ही पालन पोषण कर रहा हूँ उसका। उसके अलावा उसकी पत्नी सहयोग करती है, उसकी माता सहयोग करती है और वो सही पे ही है। इलेक्ट्रिक शॉर्ट लगा था नेशनल एग्रीकल्चर वर्कर्स उदयपुरिया मोड़ पे, फोरमैन था ये। शादी दो दो बच्चे बच्ची हैं। एक महीने का लड़का था जब इसके इलेक्ट्रिक शॉर्ट लगा जब, और तीन साल की लड़की थी इसके उस टाइम।
जब मैं छोटी थी तो मेरे पापा कोमा में चले गए और मैं मैं अपनी नानी के घर पढ़ती हूँ। और अब तो हमें इस तरह बात करने लगे हैं कि हम कैसे पढ़ेंगे। और मैं सिक्स क्लास में हूँ। नानी मेरा पढ़ाई खर्चा उठा रही है और मैं वहीं पे ही रहती हूँ।
वहीं परिवार की आर्थिक हालत ठीक नहीं है। परिवार की तमाम जिम्मेदारी अब चाचा चंदाराम के कंधों पर है, जो ग्यारह सालों से भतीजे की सेवा तो कर ही रहे हैं, साथ ही परिवार का पालन पोषण भी कर रहे हैं। ऐसे में उन्हें भामाशाहों और सरकार से मदद की दरकार है। First India news के लिए मनोज सैनी की रिपोर्ट, चोमू।